नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में और सभी भाई वेनों को राम राम जै माता दी कैसे हो आप सब दोस्तों तो दोस्तों आज में आप लोगों के साथ एक बड़ी हाशी रेश्वी सेयर करूँगी और राजमे की सब्जी में बनाकर आप और एकदम से सीम्पल और सरल तरीके से बनाओंगी तो सबसे पहले चलिए दिपांस से पहले मिल लीजिए क्योंकि आप लोग बोलते हैं कि दिपांस को वीडियो में लाया करो तो दिपांस सबसे नमस्ते कर दो नमस्ते हाय कैसे है मामा मुशी और थोड़ा इधर देखकर बात किया करो तुम दो जब पूछते हो तो उधर देखने लगते हो और एकजाम सब लोग पूछ रहे थे तुम्हारा पेपर कैसा गया तो सब लोगों को बता दो कैसा गया अच्छा गया तो दिपांस अखुष रहता है और मतलब गुसा कम करता ह आप लोग बोलते हैं गुस्सा कम किया करो और पढ़ाई ज़्यादा किया करो तो दिपांस गुस्सा कम किया करो पढ़ाई ज़्यादा किया करो पैना छोटा है ना दोस्तों तो थोड़ा सा गुस्सोरी ताइप का है लेकिन जल्दी से मान भी जाता है गुस्सा तो आता है ल तो उसके लिए हम आपसे मापी मांगते हैं लेकिन मैं इसे वीडियो में लाऊंगी और आप लोग ऐसे ही हमारा सहयोग और प्यार हमें देते रहिए हमारे बच्चों को देते रहिए तो चलिए दोस्तों वीडियो इस्टार्ट करते हैं अगर कोई कमी रह जाती है तो उसके यह चमा करना दोस्तों तो इसमें डाल देंगे हम सर्सो का तेल तो दोस्तों तेल हमारा गरम हो चुका है इसमें हम डाल देंगे तेज-पत्ता और यह देखे यह दो प्याज है जो हमने बारी-बारी काट लिया है प्याज़ को भी हम डाल देते हैं प्याज़ फो में ब्राउन कर लेना है दोस्तों प्याज हमारी ब्राउन हो रही है दोस्तों और हमने मसाला पीस लिया है ये देखिए इसमें हमने प्याज, लासून, हरी मेर्च और धनिया इसको हमने पीश लिया है दोस्तों और उसके बाद इसमें हमने डाल दिया ना अब हमें इसमें ना अल्डी डाला है ना गरम मसालाँ बर्ण के जो राजमा है राजमा उसने भी गोया था और इसके बाद इसको हमने उबाल लिया है दोस्तो ये देखिए फुकर में हमने इसे उबाला हुआ है बिल्किल से ये उबल चुका है प्लीज आप लोगों से मैं हाथ जोड़ के बिंती करती हूँ कि प्लीज आप लोग हमारा सही योग कीजिए हमारा मनूबल बढ़ाईए क्योंकि इस समय हमारा वीडियो जो है पहले से डाउन हो गया है तो क्या कमी है वीडियो में वो हमें बताने की कोशिस करिए मैं उसे सुधारने की कोशिस करूंगी दोस्तों और ऐसा मत कीजिए हमारा वीडियो बिल्कुल भी मत देखना बंद कीजिए क्योंकि मुझे बुरा लगता है और आप लोग जब हमें देखते हैं सपोर्ट करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है मैं उन भाई बेनों को नहीं कह रही हूँ जो हमारा वीडियो रोज देखते हैं मैं उन भाई बेनों को बोल रही हूँ जो हमारा वीडियो इस समय नहीं देख रहे हैं मैं उन से हाथ जोड़के माँखी मांगती हूँ अगर मुझे कोई गल्ती हो गई हो तो प्लीस मुझे छमा करिए और मुझे सपोर्ट करिए और जो लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं उन भाई बेनों को मैं दिल से सुक्रिया कहती हूँ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और आप लोगों ने मेरा 5000 सब्सक्राइबर पूरा करवाया उसके लिए तहे दिल से सुक्रिया दोस्तों और देखिए प्याज हमारा ब्राउन हो चुका है और इसी तरीके से मैं अच्कियत की रेज़्की बनाती रहूंगी दोस्तों और मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहे हैं तो यहाँ देखिए दोस्तों प्याज हमारा ब्राउन हो चुका है अब हम इसने मसाले डाल देते हैं और सीवा आया है तो सीवा जीसे भी आप लोग मिल ली थिये और सीवा इधर आके बैठ जा तो से नमस्ते कर लो तो दोस्तों हमने मसाला डाल दिया है जूता निकाल दो और सबसे नमस्ते कर लो तो मसाले को हमने डाल दिया है दोस्तों इसको हम थोड़ा देव भून लेंगे तो स्ते दोस्तों कैसे हैं आप लोग तो आज मूंबी हमारी जाजमा चौज बना रही है बन जायागा तक दिखाते हैं कैसा बनाने राकी बनाती दो बहुत अच्छा है और बहुत सपोर्ट भी करिए आप तर आप लोगा सपोर्ट था पांच जा सब्सक्राइबर पूड़ा हो गया है तो बहुत सपोर्ट दिखाईए इसको पांच से दस करेंगे तो दोस्तो मसाला हमें भी ही ने आज में बूनना है तो मसाले में हम इसमें डाल देंगे दोस्तो हल्डी बॉनना है तो दोस्तो इसमें हम हल्डी डाल देंगे और गरम मसाला डाल देंगे हरो के यह हम सब्जी मसाला लेकर आया है अगर आपके पास राजमा देंगे सकते हैं तो में कापाम मसाला लेहां हैं को सब्जी मसाला ही डाल देंगे और जा सिवा अभी खाना रेडी हो जाएगा फिर हमबला लेते आपको, और सिवा को भूख लग गई है दोस्तो, भूण ठीके हैं, थोड़ा सा इसमें पानी लाव देंगे, और थोड़ी देर और पका लेंगे दोस्तो, तो कि इतना ही मताला आप भूण हो गये, ति आपकी राजमा की सब्जी बनेगी, और आप लोग कैसे राजमा बनाते हैं, हमें कमेंट कैसे लिए बताईएगा दोस्तो, इसमें स्वादर नमक डाल देंगे दोस्तो, ये दोस्तो, और एक उबाल हमाने देंगे, तो दोस्तो, सब्जी हमारा देखिए, उबल चुका है, और बिल्कुल से ये रेडी हो चुका है, राजमा हमारा, ये देख सकते हैं आप लोग, बहुत ही बढ़ियां कलर आया है इसमें, दूप की वज़ा से इसमें कलर आप लोगों को अच्छे से नहीं दिख रहा है, देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है दिखने में और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेश्टी है, सब जी हमारा बन चुका है, और आज का वीडियो यहीं तक था, उम्मीद करती हूँ, आप सब को मेरी ये रेस्पी अच्छी लगी होगी, अगर खोड़ी सी भी आप लोगों को अच्छी लगी होगी, जीए और कमेंट कीजिए, तो चाहिए मिलते हैं एक अच्छी सी रेस्पी के साथ, तक तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जै मातादी, अपना थ्याल रख कियेगा दोस्तों,